संकर सेलो चैनल पर आप सबका स्वाबत है आज के वीडियो में मैं आपके लिए तालियां बज़वाने के लिए सायरियां लेकर उपस्तित हुआ हूँ क्योंकि मंच पर जब हम प्रस्तुति देते हैं तो तालियों का बड़ा महत्तु होता है अगर आपने इन तालियों को याद कर लिया तो आपको जहां भी बोलने का मोख़म ये लेगा वहां तालियों की गड़गड़ाट से पूरा मंच बोल उठेगा इसा मेरा दावा है तो जैसे कारिकरम की सुरात में हम बोल सकते हैं कि आज का ये अउसर बड़ा निराला है आज यहां पर नूर वर्षने वाला है अरे एक बार जोड़दार तालियां बजा दे कारिकरम अब सुरू होने वाला है बीच में अगर सुर्टी आ जाती है तो आप ये तालिय बोल सकते हो कि जिन्दगी में कभी खुशी कभी गम होता है अरे तालिय वो बजाता है जिसके हातों में दम होता है और मिठी मिठा उलाहना देने के लिए आप बोल सकते हो कि जिससे रस निकलता है उसे हातूच कहते हैं जो ताली नहीं बजाता है उसे कंजूस कहते हैं उसे कंजूस कहते हैं कलाकारों के लिए आप बोल सकते हो कि इंदुस्तानियों का नसा चाई की प्यालियों में होता है इंदुस्तानियों का नसा चाई की प्यालियों में होता है मगर एक कलाकार का नसा सिरफ आपकी तालियों में होता है अरे बारिश एसी होग की समंदर में उफान आ जाए और तालियां एसी बज़े की महफिल में जान आ जाए अब लिखारी है कि पैरों में पाईल और कानों में खनकती है बालियां पेरों में पाईल और कानों में खनकती है बालिया और एक कारिकरम का मज़ा तब आता है जब बज़े आपकी तालिया मंदिर में पूजा के लिए धाली चाहिए और अच्छे कारिकरम के लिए आपकी ताली चाहिए अच्छे कारे करम के लिए आपकी ताली चाहिए हासी खुशिका वाताउन बनातने के लिए आप पैसकते होगी मन मचल कर मोर होना चाहिए हासी का आप दोर होना चाहिए मन मचल कर मोर होना चाहिए हासी का आप दोर होना चाहिए और ये कार्य करम तो अच्छे-च्छे हैं आपके लिए मगर आपकी तालियों में जोर होना चाहिए थोड़ा असा क्या, थोड़ी सी दुआ अता कीज़िए इन कलाकारों के लिए जोरदार तालियां बजा दीजिए मेरा विशुआस और आपने इन शाहिरयों को नोटबुक में उतार करकी याद कर लिया तो फिर आपको मंच पर तालियों की कमी नजर नहीं आएगी अगर ये अच्छा लगा हो वीडियो तो चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें धन्यवाद